हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में आवाज़ रुक रुक के आ रही है, अटक अटक के आ रही है, फंस जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप यहाँ पर स्टार्ट बटन पर आएँ और राइट क्लिक करें। यहाँ आपको डिवाइस मैनेजर दिखाई देगा, तो आपको इसे ओपन कर लेना है। आप चाहें तो सर्च करके भी डिवाइस मैनेजर पे जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा sound video and game controller, इस पर क्लिक करें दो बार और आपको यहाँ पर आपका ऑडियो ड्राइवर दिखाई दे जाएगा। तो इस पर राइट क्लिक करें और अपडेट ड्राइवर पर क्लिक करें। इसके बाद browse my computer for drivers, इस पर क्लिक करना है। अब let me pick from list, इस पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको दिखाई देगा हाई डेफिनेशन, जो भी आपका हाई डेफिनेशन वाला ऑडियो ड्राइवर होगा आपको, और जो लेटेस्ट वर्जन में होगा उस पर क्लिक करना है और नेक्स्ट करके इसे अपडेट कर लेना है। मैं इस पर नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं अभी करूंगा तो ये वीडियो डिस्कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। ठीक है, तो आप इसे अपडेट कर लें। अपडेट करने के बाद आप अपने लैपटॉप को एक बार रीस्टार्ट कर दें। वहां पर आपसे पूछेगा भी रीस्टार्ट करने का, तो आप एक बार लैपटॉप को रीस्टार्ट कर दें। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ पर सेकेंड स्टेप फॉलो करना है। सर्च पे आना है और लिखना है M M S Y S dot C P L, ये लिखिए और यहाँ पर इसे ओपन कर लें। इसके बाद यहाँ पर आपको स्पीकर्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है दो बार और एडवांस का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आपका ये इस तरीके से होगा, तो आपको सबसे ऊपर वाले पे आना है, सबसे ऊपर वाले को सेलेक्ट करना है। ठीक है, और आपका ये ऑन होगा इनेबल ऑडियो इन्हेंसमेंट, तो आपको इसे डिसेबल कर देना है और अप्लाई करना है और ओके कर देना है। ठीक है, ओके करके कट करना है। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। बट अगर अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पे जाना है, टाइप करना है ट्रबल शूट सेटिंग्स, तो यहाँ पर ये आ जाएगा, इसे ओपन कर लें। इसके बाद आप अदर ट्रबल शूटर्स पे जाएं और प्लेइंग ऑडियो के ऑप्शन पे जाएं, रन पे क्लिक करें और ये खुद ब खुद आपकी प्रॉब्लम दिखाई दे, देखेगा कि प्रॉब्लम क्या है, खुद ब खुद वो प्रॉब्लम देखेगा। स्पीकर चुन लीजिए अपना, स्पीकर में प्रॉब्लम है, नेक्स्ट करें और यहाँ पर यस पे क्लिक कर दें। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, लैपटॉप रीस्टार्ट करें और आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी।